हम अतिहात में, धर्में बड़ी अच्छे चिवातें करते हैं, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, पर वो जीवन में नहीं उतरते हैं, आच्रन में नहीं उतरते हैं, आच्रन में जो नहीं उतरें, तो फिर सुनने की जरूत क्या है, टाइम क्यों वेस्ट करते हैं, इसके कर्म करते, पैसा तो कमाते, कम से कम पैसा कमाते, तो कुछ अपने पास सम्रिद्धी आती, यह आती, सम्रिद्धी आई तो वो भी एक आंगी आई, वो कई कश्ट लेकर के आई, आज सबसे बड़ा रोग अगर देखा जाए, तो वो है बैचेनी, तनाओ, विक्षुब दिता, आज तीस साल का बच्चा हमारा, तीस साल का बच्चा मत कर यह चले, वो युवा क्या लीजिए, तीस साल का युवा ड्रेंच हो करे जाता है, पुरा पुरा सूख कर करे जाता है, निचुड जाता है, सारी उर्जा उसकी खतम हो जाती है, वो सारी उर्जा खतम हो जाने के वो जल्दी से जल्दी 30, 32, 33, 34 साल में बूड़ा हो जाता है उसके पास काम करने की उर्जन ही शेश्रिती है इतना ज़्यादा काम, इतना ज़्यादा काम काम करते करते कमा लिया डेडड़ करोड के, दोदो करोड के पक्स मिल रहे हैं मैनेजर्स को IIT टेक्निशन्स को विदेश जा रहे हैं, महां खुब पैसा मिल रहा है आप लोग विदेश जाना पसंद नहीं करते हैं, भारत में रहना पसंद करते हैं भारत में इतना अच्छा वेतन मिल रहा है कि यह रहना पसंद करते हैं बहरत में रहें तो द्रश्टी तो भारत की रहे, भारत में रहें तो द्रश्टी तो अध्यात्मिक रहे, भारत में रहें तो सांस्कृतिक चिंतन, सांस्कृतिक विजन डेवलोप हो, अध्यात्म और विज्ञान, दोनों जब साथ साथ चलेंगे, तब हमारी संस्कृति पु अपनी चमक होता जा रहा है अपनी प्रमानिक तक होता जा रहा है अपनी एक प्रकार से कहा जा विश्वस नी तक होता चला जा रहा है और युवा पीड़ी नहीं जुड़ रहे है अगर आप 54 करोड युवाओं को पूछें 54 करोड युवाओं में से कुछ गिने चुने संग पिचास साल के उमर के बाद के लोगों के लिए है धर्म अध्यात्म का ये दीवियाव हरी की सुरुप समय में आ जाए धर्म अध्यात्म हमारे जीवन में हमारे रूम रूम में कणण में हर श्वास में समाहित होना चाहिए और ये धर्म अध्यात्म आ गया तो हमें जीवन साथ नहीं प्रकर हो जाएगी कि हमारे कारी की efficiency बढ़ जाएगी आज फो क्या ग्या है बहुतिक वाद जो टेजी से बढ़ा उसके साथ technical education पाने की कामना बढ़ी technical education पढ़ने के साथ शिक्षा बढ़ी और शिक्षा बढ़ने के साथ साथ चानों तरफ clutter of information दिखाई पड़ती है दो वर्ड अलग-अलग है तीन तीन वर्ड मान लेजी अज्ञान विज्ञान और ज्ञान अज्ञान तो वो है जो ignorance है आज जी वो पड़े लिखे को भी हो सकती है और सामाने वेक्ति को भी हो सकती है विज्ञान वो है जो विशिष्ट ग्यान यहने विनोबा कहते थे विशिष्ट ग्यान विशिष्ट ग्यान किसलिए जिसके साथ तरक तरत्य प्रमान जुड़ा है वो विज्ञान पर वो बहिरंग की दृष्टी है बहिरमु की दृष्टी है तो उसके साथ ज्यान जुड़ना चाहिए ज्यान क्या है? ज्यान जो हमारी अंतर प्रग्या को विक्सित करें intuition पावर को डेलोप करें ज्यान वो जो हमें जीवन जीने की दिश्टी सिखाए ज्यान वो जो हमें जीवन जीना सिखाए ग्यान वो जो जीवन जीने की कला सिखाए